जय Hind, welcome back to my channel. दोस्तों, आज केंद्र सरकार की ओर से महंगाई भत्ते में एक ऐलान हुआ है कि जो अभी तक लॉकडाउन और कोरोना के कारण तीन किश्तों का डियरनेस अलाउंस यानी कि महंगाई भत्ता उन्होंने फ्रीज़ कर रखा था, आज उसे रिलीज़ कर दिया है। इसका मतलब उस पर से रोक हटा दी गई है। तो जल्द ही अब केंद्रीय कर्मचारियों को सत्रह परसेंट की बजाय अट्ठाईस परसेंट DA मिलेगा। इसका ऐलान आज कैबिनेट में एक मीटिंग होने के पश्चात किया गया। तो आज हम इस वीडियो में इसी खबर को विस्तार से जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट अपडेट भी आपको तुरंत प्राप्त हो सके। सबसे पहले हम समझेंगे कि क्या है महंगाई भत्ता यानी कि डियरनेस अलाउंस। दरअसल बढ़ती महंगाई से वस्तुओं के दाम बढ़ते जाते हैं और लोगों के पास मौजूद पैसे की क्रय क्षमता को कम करने लगते हैं। इसका सामना करने के लिए सरकार कर्मचारियों को महंगाई भत्ता देती है ताकि लोग बढ़ते हुए खर्चों का सामना कर सकें और अपनी ज़रूरत की चीज़ों को दाम बढ़ाने के दाम बढ़ने के बावजूद भी खरीद पाएँ। DA तय करने के लिए सरकार महंगाई भत्ते यानी DA की कैलकुलेशन के लिए all India consumer price index पर बेस्ड महंगाई दर को आधार मानती है और इसके आधार पर हर दो साल में सरकारी कर्मचारियों का DA संशोधित किया जाता है। दरअसल कोरोना शुरू होने के बाद से महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी पर रोक लगी हुई थी। पिछले साल कोरोना महामारी शुरू होने के बाद अप्रैल महीने में केंद्रीय कैबिनेट ने सरकार, सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाले महंगाई भत्ते की दो किश्तों को जारी करने पर रोक लगा दी थी। क्योंकि महंगाई भत्ते की किश्त हर छः महीने पर जारी की जाती है, एक बार एक जनवरी से और, और दूसरी बार एक जुलाई से। आज के फैसले के मुताबिक एक जनवरी 2020, एक जुलाई 2020 और एक जनवरी 2021 से लागू होने वाली तीनों किश्तों पर रो, लगी रोक हटा दी गई है। रोक हटने के बाद तीनों किश्तों को मिलाकर कुल ग्यारह फीसदी की बढ़ोतरी होगी, यानी महंगाई भत्ते की दर वर्तमान के सत्रह फीसदी से बढ़कर अट्ठाईस फीसदी हो जाएगी। सरकार के इस फैसले से केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनधारियों को फायदा होगा। इस समय लगातार महंगाई की मार पड़ रही है। कोरोना संकट काल के बीच अर्थव्यवस्था कमज़ोर है और बाज़ारों में कमाई भी कम है। इस बीच महंगाई का बोझ भी लोगों पर पड़ रहा है। लगातार पेट्रोल डीजल के दाम ऊपर जा रहे हैं। इसके अलावा खाद्य तेलों के दामों में भी बम्पर बढ़ोतरी होती हो रही है। दिल्ली समेत देश के कई बड़े शहरों में पेट्रोल का दाम सौ रुपये प्रति लीटर को पार कर गया है, जबकि डीजल भी इसी ओर बढ़ रहा है। इसके अलावा घरेलू गैस के दाम भी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। कोरोना संकट और बढ़ती महंगाई के बीच केंद्र सरकार की ओर से केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया गया है। सूत्रों के मुताबिक केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों के महंगाई भत्ते यानी कि डियरनेस अलाउंस को सत्रह फीसदी से बढ़ाकर अट्ठाईस फीसदी कर दिया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई में बुधवार को हुई केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया है।
कैबिनेट कमेटी जो कि honourable prime minister Shri Narendra Modi की अध्यक्षता में हुई है, उसमें ही डियरनेस अलाउंस के इंक्रीज़ करने का ऐलान किया गया है। यह रिलीफ एक जुलाई 2021 से माना जाएगा, जो कि पहले DA 17 परसेंट था, वो अब 11 परसेंट बढ़ाकर 28 परसेंट कर दिया गया है। जुलाई में भी DA में वृद्धि होती है, जो कि अभी घोषित नहीं हुई है, यानी कि इस वर्ष 2021 की वृद्धि अभी घोषित नहीं हुई है और जो कि संभवतः तीन परसेंट है, यानी कि सितंबर में यदि घोषित होती है तो जुलाई से DA इकतीस परसेंट हो जाएगा, जिसमें से अट्ठाईस परसेंट मिलने लगेगा और तीन परसेंट का एरियर बनेगा। तो ये तो हुई केंद्र सरकार की बात। अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश सरकार की, तो उसका भी यही रिकॉर्ड रहा है कि वो केंद्र सरकार के साथ साथ रहती है। तो अपने प्रदेश में भी जल्द ही ये लागू होगा और हमारा DA सत्रह परसेंट से बढ़कर अट्ठाईस परसेंट हो जाएगा, जिससे सभी राजकीय कर्मचारी, परिषदीय और पेंशनर सभी लाभान्वित होंगे। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलूँगी नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए thank you for watching.